The difference between set-off and counter-claim ये terms ऐसी हैं जिसमें हर एक दूसरा व्यक्ति, हर एक दूसरा law student or law practitioner confused होता है तो उसका simple one-line example अगर मैं आपको दूँ कि set-off में हम plaintiff के claim को accept कर लेते हैं लेकिन हम उसमें बोलते हैं कि हमारा भी आपको इतना-इतना claim देना है अगर A मेरी against में कोई case file करता है कि मुझे A के 1,00,00,00 रुपए देने हैं तो मैं set-off में accept कर लूँगा कि मुझे उसके एक लाग रुपए देने हैं लेकिन मैं ये भी बोलूँगा कि A को भी मेरे 50,000,00 रुपए देने हैं लेकिन counter claim में क्या होता है counter claim में अगर A बोलता है कि मुझे उसके एक लाग रुपए देने हैं तो मैं पहली बात उसके allegations को ही deny कर देता हूँ अपने return statement में और फिर मैं अपना claim वहाँ पर लेके आता हूँ कि मुझे इनके और A के एक लाग रुपए नहीं देने हैं बट A को मेरे एक लाग या पचास यार जो भी amount है वो देना है तो set of में मैं claim को accept कर लेता हूँ और अपने कुछ दूसरे facts लेके आता हूँ बट counter claim में मैं facts को accept नहीं करता हूँ और अपना claim वहाँ पर लेके आता हूँ See you tomorrow